हमसे पूछा गया है कि तीन आयतों की विमाओं से हमें क्षेत्रफल की तुलना करनी है। देखिए हम किस प्रकार करेंगे और हमें यह बताना है कि किस भाग का क्षेत्रफल सबसे अधिक है और किसका सबसे कम है। हमें तीनों आयतों की माप दी गई है। सबसे पहले हम पहली माप लेंगे जिसमें 9 मीटर और 6 मीटर भुजा है। आयत का क्षेत्रफल हमारे पास लंबाई गुणा चौड़ाई से प्राप्त होगा, 9 मीटर गुणा 6 मीटर, जो हमें चौवन वर्ग मीटर प्राप्त होता है। दूसरे भाग में हमें भुजाएँ 17 मीटर और 3 मीटर दी गई हैं। जब हम आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो 17 मीटर को 3 मीटर से गुणा करना है, जो इक्यावन वर्ग मीटर होगा। तीसरी भुजाएँ हमें 14 मीटर और 4 मीटर दी हैं। इस आयत का क्षेत्रफल 14 मीटर गुणा 4 मीटर होगा, जो छप्पन वर्ग मीटर है। अब हम देख सकते हैं कि तीनों भागों में से सबसे अधिक क्षेत्रफल छप्पन वर्ग मीटर है, जो भाग सी का है, और सबसे कम क्षेत्रफल इक्यावन वर्ग मीटर है, जो भाग बी का है। हम कह सकते हैं कि भाग सी का क्षेत्रफल सबसे अधिक है और भाग बी का क्षेत्रफल सबसे कम है। उसके बाद हमें दिया गया है कि 50 मीटर लंबाई वाले एक आयताकार बगीचे का क्षेत्रफल 300 वर्ग मीटर है। बगीचे की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हम एक आयताकार बगीचा बनाते हैं जिसका क्षेत्रफल 300 वर्ग मीटर है और लंबाई और चौड़ाई हमारी इन भुजाओं को हम मानते हैं। हमें लंबाई दी गई है और क्षेत्रफल दिया गया है। सबसे पहले हम आयताकार बगीचे का क्षेत्रफल लिखेंगे जो 300 वर्ग मीटर है। उसके बाद हमें पता है कि आयत का क्षेत्रफल हम लंबाई और चौड़ाई के गुणनफल से ज्ञात करते हैं। आयत का क्षेत्रफल यदि लंबाई से भाग कर दिया जाए तो हमें आयत की चौड़ाई प्राप्त होगी। तो हम कह सकते हैं कि इस आयताकार बगीचे की जो चौड़ाई होगी वो हमारे पास क्षेत्रफल को लंबाई से भाग करने पर प्राप्त होगी। क्षेत्रफल 300 वर्ग मीटर और लंबाई 50 मीटर। जब हम भाग करेंगे तो हमें देखिए पचास एकम पचास और पचास छिके तीन सौ छः मीटर प्राप्त होगा। हम कह सकते हैं कि बगीचे की चौड़ाई छः मीटर होगी।
उसके बाद अगला प्रश्न है 500 मीटर लंबाई तथा 200 मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार भूखंड पर आठ रुपये प्रति 100 वर्ग मीटर की दर से टाइल लगाने का व्यय ज्ञात कीजिए। हम अपने दैनिक जीवन में भी अपने मकान में फर्श लगाते हैं, जिसका हमें रेट दिया होता है। आप मिस्त्री से पूछकर उसका मूल्य या व्यय खर्च निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम आयताकार भूखंड की लंबाई, जिसे हम लेंथ कहते हैं, 500 मीटर लेंगे। उसके बाद आयताकार भूखंड की चौड़ाई, जिसे ब्रेथ कहा जाता है, वो हमें 200 मीटर दी हुई है। हम एक आकृति बनाएंगे और उसकी भुजाओं का माप लिखेंगे। इसके अंदर का जो इंटीरियर पार्ट, अभ्यंतर भाग है, वो इसके क्षेत्रफल को दर्शाता है और आयताकार भूखंड के क्षेत्रफल को हम उसकी लंबाई और चौड़ाई के गुणनफल से प्राप्त करते हैं। 500 मीटर और 200 मीटर के गुणनफल को जब हम ज्ञात करेंगे तो हमारे पास एक लाख वर्ग मीटर इसका क्षेत्रफल होगा। हमें 100 वर्ग मीटर भूखंड पर टाइल लगाने का व्यय दिया हुआ है जो आठ रुपये है। एक वर्ग मीटर भूखंड पर टाइल लगाने का व्यय आठ बटे में सौ रुपये होगा और एक लाख वर्ग मीटर भूखंड पर टाइल लगाने का व्यय आठ भाग सौ गुना एक लाख, दो शून्य से दो शून्य हमारे कैंसिल होंगे, आठ गुना में एक हज़ार बराबर है आठ हज़ार। ये हमारा व्यय होगा और हम कह सकते हैं कि भूखंड पर टाइल लगाने का व्यय आठ हज़ार रुपये है। उसके बाद हमें दिया गया है कि एक मेज के ऊपरी पृष्ठ की माप दो मीटर और पच्चीस सेंटीमीटर, एक मीटर पचास सेंटीमीटर है। मेज का क्षेत्रफल वर्ग मीटर में ज्ञात कीजिए। हम एक आयताकार पृष्ठ लेते हैं जिसकी भुजाएं दो मीटर पच्चीस सेंटीमीटर और एक मीटर पचास सेंटीमीटर हैं। हमें क्षेत्रफल वर्ग मीटर में ज्ञात करना है, इसीलिए हम इनकी मापों को मीटर में बदलते हैं।
100 सेंटीमीटर एक मीटर के बराबर होता है और 25 सेंटीमीटर से हमें शून्य दशमलव दो पाँच मीटर प्राप्त होगा। इसी प्रकार 50 सेंटीमीटर शून्य दशमलव पाँच शून्य मीटर के बराबर होगा। हमारी जो माप दो मीटर पच्चीस सेंटीमीटर है, वो दो दशमलव दो पाँच मीटर होगी और एक मीटर पचास सेंटीमीटर माप जो है वो एक दशमलव पाँच शून्य मीटर के बराबर होगी। मेज के ऊपरी पृष्ठ का क्षेत्रफल दोनों भुजाओं के गुणनफल से प्राप्त किया जा सकता है, जो हमारे पास तीन दशमलव तीन सात पाँच वर्ग मीटर होगा। उसके बाद हमें दिया गया है एक कमरे की लंबाई चार मीटर पच्चीस सेंटीमीटर तथा चौड़ाई तीन मीटर पैंसठ सेंटीमीटर है। कमरे के फर्श को ढकने के लिए कितने वर्ग मीटर गलीचे की आवश्यकता होगी? सबसे पहले हम एक कमरे के फर्श को लेंगे जो आयताकार है, उसकी भुजाओं का माप लिखेंगे। हमें वर्ग मीटर में गलीचे की आवश्यकता है, यानी हमें क्षेत्रफल वर्ग मीटर में ज्ञात करना है। सबसे पहले हम कमरे की माप को मीटर में बदलेंगे। अभी जैसा कि हमने देखा कि 100 सेंटीमीटर एक मीटर के बराबर है, 25 सेंटीमीटर से हमें शून्य दशमलव दो पाँच मीटर प्राप्त होगा और पैंसठ सेंटीमीटर से हमें शून्य दशमलव छः पाँच मीटर प्राप्त होगा। कमरे की लंबाई चार दशमलव दो पाँच मीटर, कमरे की चौड़ाई तीन दशमलव छः पाँच मीटर। कमरे के फर्श का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होगा, जो चार दशमलव दो पाँच मीटर गुणा तीन दशमलव छः पाँच मीटर होगा और इनका गुणनफल पंद्रह दशमलव पाँच एक दो पाँच वर्ग मीटर है। जब हम इसे दो दशमलव स्थान तक लेंगे तो पंद्रह दशमलव पाँच एक वर्ग मीटर होगा। जो कमरे के फर्श का क्षेत्रफल है वही गलीचे का क्षेत्रफल होगा। हम कह सकते हैं कि कमरे के फर्श को ढकने के लिए पंद्रह दशमलव पाँच एक वर्ग मीटर गलीचे की आवश्यकता होगी। आगे हम देखते हैं कि हमें दिया है एक फर्श की लंबाई पाँच मीटर तथा चौड़ाई चार मीटर है। तीन मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार गलीचे को फर्श पर बिछाया गया है। फर्श के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिस पर गलीचा नहीं बिछा है। सबसे पहले हम एक फर्श की माप लेंगे, पाँच मीटर लंबाई और चार मीटर चौड़ाई की। उसके बाद हम एक तीन मीटर भुजा का वर्गाकार गलीचा इस पर बिछाएंगे।
नीले भाग को छोड़कर जो छायांकित भाग है, वो शेष भाग का क्षेत्रफल होगा जिस पर गलीचा नहीं है। हमारे पास गलीचे की विमाएँ तीन मीटर की हैं। सबसे पहले हम फर्श की लंबाई और चौड़ाई को लिखेंगे। लंबाई पाँच मीटर और चौड़ाई चार मीटर। फर्श का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई से निकालेंगे, जो पाँच मीटर गुणा चार मीटर बीस वर्ग मीटर होगा। उसके बाद हम वर्गाकार गलीचे की भुजा को लिखेंगे, जो तीन मीटर दी हुई है। उसका क्षेत्रफल भुजा गुणा भुजा होगा तीन मीटर गुणा तीन मीटर बराबर नौ वर्ग मीटर। अब हमें फर्श के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिस पर गलीचा नहीं बिछा है। उसके लिए हम फर्श के क्षेत्रफल में से गलीचे के क्षेत्रफल को घटाएंगे। फर्श का क्षेत्रफल 20 वर्ग मीटर है और गलीचे का क्षेत्रफल 9 वर्ग मीटर है। 20 वर्ग मीटर में से 9 वर्ग मीटर को घटाने पर क्षेत्रफल 11 वर्ग मीटर बचेगा। हम कह सकते हैं कि फर्श के उस भाग का क्षेत्रफल 11 वर्ग मीटर है जिस पर गलीचा नहीं बिछा है। उसके बाद हमें दिया गया है पाँच मीटर लंबाई तथा चार मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार भूखंड पर एक मीटर भुजा वाली पाँच वर्गाकार फूलों की क्यारियां बनाई जाती हैं। भूखंड के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमने एक भूखंड लिया है जिसमें लंबाई पाँच मीटर और चौड़ाई चार मीटर दर्शाई गई है। इस पर हमें पाँच वर्गाकार फूलों की क्यारियां बनानी है जिसमें से एक एक मीटर की भुजा है। सबसे पहले हम आयताकार भूखंड की लंबाई यानी लेंथ लिखेंगे जो पाँच मीटर है। उसके बाद आयताकार भूखंड की चौड़ाई जिसे हम ब्रेड्थ कहते हैं वो चार मीटर है। आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल एरिया लंबाई गुणा चौड़ाई होगा और लंबाई चौड़ाई हमें पता है कि पाँच मीटर और चार मीटर है। उनका गुणनफल जब हम ज्ञात करेंगे बीस वर्ग मीटर होगा। अब हमें एक वर्गाकार क्यारी की भुजा दी गई है एक मीटर। एक वर्गाकार क्यारी का क्षेत्रफल भुजा गुणा भुजा से प्राप्त होगा एक मीटर गुणा एक मीटर एक वर्ग मीटर। हमारे पास पाँच वर्गाकार क्यारियां हैं तो पाँच वर्गाकार क्यारियों का क्षेत्रफल पाँच गुणा एक पाँच वर्ग मीटर होगा।
भूखंड के शेष भाग का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। यदि हम आयताकार भूखंड के क्षेत्रफल में से क्यारियों के क्षेत्रफल को घटा दें तो हमें भूखंड के शेष भाग का क्षेत्रफल पता चलेगा। 20 वर्ग मीटर में से 5 वर्ग मीटर को घटाने पर हमें क्षेत्रफल 15 वर्ग मीटर प्राप्त होगा। आप इसकी जांच भी कर सकते हैं। जब आप चौड़ाई में से क्यारी की एक मीटर की चौड़ाई को घटाएंगे तो शेष भूखंड की चौड़ाई हमारे पास तीन मीटर होगी और लंबाई हमारे पास पाँच मीटर होगी। आप आकृति में देख सकते हैं, क्यारियों को छोड़कर शेष भाग की लंबाई पाँच मीटर और चौड़ाई तीन मीटर होगी। आप यदि उसका गुणनफल ज्ञात करेंगे तो पंद्रह वर्ग मीटर हमारे पास प्राप्त होगा। उसके बाद हमें कुछ आकृतियां दी गई हैं, हमें उन्हें आयतों में तोड़कर उनका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। भुजाओं की माप सेंटीमीटर में है। सबसे पहले हम पहले भाग को करते हैं। आप इस प्रकार इन्हें मिलाइए जिससे आपको चार आयत प्राप्त होंगी। सबसे पहले देखिए ए, बी, सी और डी, ये चार भाग हमें प्राप्त हुए हैं। उसके बाद हम इनकी भुजाओं को लिखेंगे जिसके द्वारा हम क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। भुजाओं को लिखने के बाद सबसे पहले भाग ए की भुजाएं आप देखेंगे कि चार सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर हैं। भाग ए का क्षेत्रफल चार गुणा दो आठ वर्ग सेंटीमीटर होगा। भाग बी की भुजाएं तीन सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर हैं, इसका क्षेत्रफल तीन गुणा तीन नौ वर्ग सेंटीमीटर होगा। सी भाग की भुजाएं दो सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर हैं, तो इसका क्षेत्रफल दो गुणा एक दो वर्ग सेंटीमीटर होगा। डी भाग की भुजाएं तीन सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर हैं, जिसका क्षेत्रफल तीन गुणा तीन नौ वर्ग सेंटीमीटर होगा। हमने चारों भागों का क्षेत्रफल ज्ञात कर लिया है और हमें पूरी आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। जब हम इन चारों भागों को जोड़ेंगे तो पूरी आकृति का क्षेत्रफल 28 वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त होगा। उसके बाद दूसरे भाग को करते हैं। आप उसे इस प्रकार मिलाएं और हमें तीन भाग प्राप्त होंगे, ए, बी और सी।
यहाँ पर भुजाएँ आपको दर्शाई गई हैं। ए भाग की भुजाएँ तीन सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर हैं। इसका क्षेत्रफल तीन गुणा एक तीन वर्ग सेंटीमीटर होगा। बी भाग की भुजाएँ भी तीन सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर, इसका क्षेत्रफल भी तीन वर्ग सेंटीमीटर होगा। सी भाग की भुजाएँ तीन सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर, इसका क्षेत्रफल भी तीन गुणा एक तीन वर्ग सेंटीमीटर होगा। इस प्रकार पूरी आकृति का क्षेत्रफल तीनों भागों को जोड़कर नौ वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त होगा। उसके बाद हमें कुछ और आकृतियाँ दी गई हैं जिन्हें आयतों में तोड़कर क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इनमें भी भुजाओं की माप सेंटीमीटर में दी गई है। सबसे पहले हम इसको इस प्रकार मिलाएंगे तो हमें दो भाग प्राप्त होंगे, ए और बी। सबसे पहले ए भाग की भुजाएं 10 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर, क्षेत्रफल हमारे पास 20 वर्ग सेंटीमीटर होगा। बी भाग की भुजाएं भी 10 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर, इसका क्षेत्र भी हमारे पास 20 वर्ग सेंटीमीटर होगा। आकृति का कुल क्षेत्रफल हमारे पास 40 वर्ग सेंटीमीटर है। हमें अगली आकृति दी है, यदि उसे आप इस प्रकार मिलाएंगे तो आपको सात सात सेंटीमीटर के पांच वर्ग प्राप्त होंगे। आपको पांचों वर्गों का कुल क्षेत्रफल ज्ञात करना है। एक वर्ग की भुजा की लंबाई सात सेंटीमीटर है। एक वर्ग का क्षेत्रफल भुजा गुणा भुजा सात गुणा सात उनचास वर्ग सेंटीमीटर होगा। पांच वर्गों का क्षेत्रफल पाँच गुणा उनचास दो सौ पैंतालीस वर्ग मीटर होगा। आप कह सकते हैं कि आकृति का क्षेत्रफल 245 वर्ग सेंटीमीटर है। उसके बाद एक आकृति हमें और दी है जिसमें हम भुजाएं देख सकते हैं। उसके बाद हमें इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आप इसे इस प्रकार मिलाएं, आपको दो भाग प्राप्त होंगे। सबसे पहले ऊपर के भाग का क्षेत्रफल हम देखते हैं। पाँच सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर भुजा की गुणा हम करेंगे, पाँच वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल होगा। नीचे वाले भाग में चार सेंटीमीटर गुणा एक सेंटीमीटर चार वर्ग सेंटीमीटर। आकृति का कुल क्षेत्रफल हमारे पास पाँच जमा चार नौ वर्ग सेंटीमीटर होगा।
आज जो कुछ हमने वीडियो में सीखा उसके आधार पर आपको तीन प्रश्न दिए गए हैं। आपको इन प्रश्नों को हल करना है। धन्यवाद।